हेलो फ्रेंड्स, हम आप लोग को सिखलाना चाह रहे हैं। पिछले, पिछला जो वीडियो था वो kc sinha book का ही था, सॉल्यूशन ही था। इस बार भी लेकर के आए हैं आपके लिए kc sinha book का ही मैट्रिक्स चैप्टर का सॉल्यूशन एक्सरसाइज 5.1। इस पूरे वीडियो में 12 से लेकर के 15 तक का सॉल्यूशन करवाया जाएगा। जितने टाइप होंगे उतने वीडियो आपको मिल पाएंगे, ठीक है। आपको बारी बारी से समझाते चलते हैं इस चैप्टर को बन-, 12 से 15 तक के क्वेश्चन को बनाना कैसे है, इन सब चीज को समझाते चलते हैं, ठीक है। टाइप 2 हम यही पढ़ाने वाले हैं, problem based on equality of two matrices. दो मैट्रिक्स के इक्वल होने के ऊपर में कंडीशन आपको याद होना चाहिए कि अगर दो मैट्रिक्स इक्वल होते हैं, जैसे ये है एक्स बाई ए बी, ये पहला मैट्रिक्स है, और एक मैट्रिक्स इसी के बराबर में ले लिया जाए 3 4 5 6। तो देखें तो ये मैट्रिक्स दो गुना दो ऑर्डर का है, ये भी मैट्रिक्स दो गुना दो ऑर्डर का है, और दोनों इक्वल है। तो दो मैट्रिक्स अगर इक्वल कहा जा रहा है तो याद रखिएगा ये एलिमेंट एक्स जो है अपने जो अपने प्लेस जो है हमेशा से प्लेस पर का वैल्यू हमेशा समान होता है। ये पहला रो और पहला कॉलम का है, एक्स पहला रो में और पहला कॉलम में, इसमें ढूंढेंगे कि पहला रो और पहला कॉलम में कौन सा एलिमेंट है, तो 3, तो यहां से लिख देंगे एक्स बराबर 3 होगा, वाई बराबर 4 होगा, ए बराबर 5 होगा और बी बराबर 6 होगा, है ना। अगर ऐसे सवाल आपको दिए जाते हैं, पूछे जाते हैं, तो इस सब का ख्याल जरूर रखना है कि प्लेस से हम इक्वेट कर देते हैं, प्लेस स्थान से, जगह से, ये कैमा किस जगह में है, तो पहला रो और पहला कॉलम में है, ये किस जगह में है, तो पहला रो पहला कॉलम में है, तो दोनों स्थान, दोनों का स्थान सेम सेम है, तो दोनों को इक्वेट कर दिए। इक्वेट करेंगे तो जो आएगा वो हमारा आंसर मिल जाएगा। कभी-कभी हमें एक्स और वाई का मान निकालने के लिए जब कहा जाएगा तो डायरेक्ट निकल जाएगा, और कभी-कभी एक्स और वाई समीकरण के रूप में आवेगा जिसको सोल्व कर कर करके हम निकाल सकते हैं। आइए हम आपको बताते हैं कैसे कैसे सोल्व करना है, ठीक है। हमारा जो पहला क्वेश्चन है हम उसके ऊपर आपको ले चलते हैं और आप लोग देखिएगा, उस पसंद भी आएगा। पहला क्वेश्चन हमारा है कि x plus y two one x minus y equal to में थ्री टू वन सेवन, तो x का वैल्यू क्या होगा और y का वैल्यू क्या होगा। ये बात तो बड़ा इत्मीनान है, ब-, अच्छे से बता भी सकते हैं कि x प्लस वाई 3 के बराबर और x माइनस वाई 7 के बराबर। तो यहां से दो इक्वेशन मिल जाएंगे। पहला इक्वेशन मिलेगा x प्लस वाई बराबर 3 और दूसरा मिलेगा x minus y equal to seven.
तो यहां से सोल्व करके x का मान निकालना है, y का मान निकालना है। अगर ये दोनों वैल्यू आप निकाल लेते हो तो आपका काम यहाँ खत्म है ना। चलिए आपको हम बतलाते हैं तो आप कैसे सोल्व करोगे। आप रैखिक समीकरण सोल्व करना आप जानते हो, है ना। तो चलो हम इसको सोल्व कर करके बतलाते हैं। एक और दो दोनों को जोड़ देते हैं। जैसे ही जोड़ेंगे y plus y minus y cancel हो जाएगा, एक्स एक्स टू एक्स, इधर सेवन प्लस थ्री टेन, टू से कैंसिल करते हैं तो फाइव एक्स इक्वल टू हमें फाइव मिल जाता है। अगर एक का वैल्यू मिल जाता है एक्स इक्वल टू फाइव तो फिर बाई का वैल्यू निकालना कोई बड़ा काम है नहीं। आप यहाँ लिख सकते हैं कि x plus y equal to three, तो x के जगह five plus y equal to three, तो y equal to three minus five, three minus five equal to minus two. तो यहां से दोनों का वैल्यू निकल गया, x बराबर पांच, तो सर x के बराबर में पांच लिखेंगे। अब y equal to minus two, y equal to minus two. अब आप चेक करके भी देख सकते हैं, x के जगह पांच और y के जगह माइनस टू, तो पांच माइनस दो तीन, तीन के बराबर आना चाहिए, आ रहा है। x के जगह पांच और y के जगह माइनस टू, तो माइनस माइनस प्लस, पांच प्लस दो सात आ रहा है। ये हमारा आंसर बिल्कुल सही है। चलिए हम सेकंड नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन उसी प्रकार का है। पहले तो दिया जा रहा है कि x माइनस वाई माइनस एक के बराबर, जैसे जैसे दिया गया है पहले लिख देते हैं। X माइनस वाई कितने के बराबर, तो माइनस वन के बराबर। दूसरा है कि टू एक्स माइनस वाई ये किसके बराबर, तो जीरो के बराबर। चलिए इन दोनों को तो सोल्व करके हम एक्स और वाई का मान निकाल सकते हैं। अगली बात ये कह रहा, कहा जा रहा है कि two x minus x one, two x minus x one बराबर पांच, ठीक है ना। एक और है three x plus y one बराबर तेरह, ठीक है ना सर। अब इसी को सोल्व करना है, एक्स बाई का मान निकालना है, उसके बाद में एक्स वन और वाई वन का भी वैल्यू निकालना है। आगे क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, हमें अंतिम क्या पहुंचना है। तो पहले तो P और Q दो पॉइंट है, P का नियामक है एक्स वाई, तो हमको एक्स वाई चाहिए ही चाहिए, और Q है जिसका नियामक है एक्स वन वाई वन, ठीक है, तो एक्स वन वाई वन भी चाहिए, मतलब x y x one y one चारों का मान निकालना होगा। और अगर ये मिल जाता है तो फिर पी क्यू निकालना है, यानी इन दोनों के बीच का दूरी भी निकालना है। चलिए वो तो दूरी सूत्र से निकाला जा सकता है, पहले इसको सोल्व करें। क्या करें जिसमें से कि आप किसी एक का मान निकाल सकते हो। चलो घटा दो, ये वन और ये ये टू, जैसे ही घटाते हैं तो x यहां घटाई प्लस, ठीक है, यहां न्यूट्रल है, x माइनस टू एक्स तो माइनस एक्स है ना। अब माइनस बाई में माइनस बाई घटेगा, ये कैंसिल हो गया। अब बराबर में minus one minus zero minus one, minus से माइनस कैंसिल, इसलिए x का वैल्यू तो वन आ गया।
और x का वैल्यू अगर आ गया है तो आपको पता है x1 और y1 का मान आसानी से निकल जा सकता है x के वैल्यू का ही प्रयोग कर करके। फिर भी अभी एक चीज और निकालना है y का वैल्यू। तो सिंस x माइनस वाई बराबर माइनस वन, x के बदले वन माइनस वाई बराबर माइनस वन, माइनस वन अगर अगर इधर आ जाता है तो प्लस वन, तो वन प्लस वन बराबर वाई, माइनस वाई उधर जाएगा तो प्लस वाई, इसका मतलब वाई का वैल्यू टू आता है, ठीक है ना सर। x का वैल्यू वन आया है ना, x बराबर वन आया है, अब y बराबर टू आ गया है। चलिए दो सवाल का जवाब तो मिल गया। अगला है x1 कैसे निकाले, तो x का वैल्यू आपको पता है वन है, तो टू एक्स के जगह वन और माइनस एक्स वन बराबर पांच, तो दो इधर प्लस पांच इधर आएगा तो माइनस पांच, माइनस एक्स वन अगर उधर चला गया तो प्लस एक्स वन, दो माइनस पांच माइनस तीन, एक्स वन बराबर माइनस तीन। चलिए अगला सवाल है, x के जगह पर फिर से वन रखते हैं, तो थ्री आई एक्स के जगह वन और प्लस बाई वन बराबर तेरह, हमें तो बाई वन का वैल्यू चाहिए, तेरह माइनस में तीन आ जाएगा, इधर तीन प्लस में उधर जाएगा तो माइनस में, तो तेरह माइनस तीन, इस प्रकार से बाई वन का वैल्यू टेन आ जाता है। तो एक्स वन का वैल्यू माइनस तीन, बाई वन का वैल्यू टेन और एक्स का वैल्यू वन और बाई का वैल्यू टू। अब आपको कोऑर्डिनेट निकालने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। हमें पी का नियामक चाहिए था, तो पी का नियामक है एक्स वाई और क्यू का है एक्स वन बाई वन, तो एक चीज तो निकल गया। पी का कोऑर्डिनेट हो गया एक्स वाई यानी वन टू, क्यू का जो कोऑर्डिनेट है वो एक्स वन बाई वन है और ये मिल रहा है हमें एक्स वन का वैल्यू मिल रहा है माइनस तीन और बाई वन का दस, तो माइनस थ्री टेन। सवाल यही खत्म हो जाता तो कोई और बात थी, हमें इन दोनों के बीच की दूरी भी चाहिए। तो पी क्यू बराबर फार्मूला होता है रूट में x two minus x one का स्क्वायर, तो एक्स टू इसको मान लेते हैं, एक्स वन इसको, या कैसे भी मानो x one minus x two करो चाहे x two minus x one, एक ही बात है। तो यहाँ फार्मूला होता है x two minus x one का होल स्क्वायर और plus y two minus y one का होल स्क्वायर। इसी का प्रयोग हम लोग करने वाले हैं। चलिए प्रयोग कर करके बतलाते हैं आखिर कैसे बना पाएंगे इसको। तो x two minus x one तो माइनस थ्री अब माइनस में वन, ठीक है sir, minus three minus one, x two अब माइनस एक्स वन, तो एक्स टू जस का तस, अब माइनस एक्स वन के जगह वन, प्लस में y two minus y one, तो बाई टू के जगह टेन बाई टू, अब माइनस बाई वन तो माइनस अब बाई वन के जगह टू, इतना का स्क्वायर, तो माइनस तीन माइनस एक, आप भी जानते हैं माइनस तीन माइनस एक माइनस चार, माइनस चार का स्क्वायर सोलह, और दस माइनस दो आठ, आठ का स्क्वायर चौसठ, चौसठ और सोलह ये दोनों मिलकर करके आ जाता है अस्सी, अस्सी यहां लिख सकते हैं इसको फोर रूट फाइव। ये हमारा फाइनल आंसर हो गया, इसमें कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा। अगर किताब का आंसर न भी मिल रहा है तो ये आपका सही है और कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा। फाइनली हमने आपको जवाब दिया इसका। सब इक्वेटिंग पर ही है, जितना क्वेश्चन आपको यहाँ पर मिलेगा सब इक्वेटिंग पर ही है। ये अलग बात है कोई रिलेशन कुछ कुछ अलग अलग रिलेशन बन रहा है जिसके माध्यम से आपको सोल्व करना है इसको। तो हमारे पास तेरह में तीन क्वेश्चन है और सब में एक ही चीज है, एक्स बाई जेड ओमेगा निकालो, एक्स बाई जेड ओमेगा निकालो, एक्स बाई जेड ओमेगा निकालो, ऐसे ही है। खैर ओमेगा नहीं हो सकता, इसको डब्ल्यू कर सकते हैं, हालांकि सिंबल दे दिया है, अलग बात है। जो हम पहला क्वेश्चन बनाने वाले हैं एकदम सेम सेम इसी के जैसा है जो कि हम पहले बना चुके हैं। थोड़ा इसको नीचे कर देते हैं ताकि वहां स्पेस मिल जाए। पूरा पढ़िए, पूरा लॉकडाउन में अवसर उठाइए, उसका फायदा उठाइए कि हम एक एक क्वेश्चन को सोल्व कर देते हैं। आप लोग उसको बनाते रहना है। और इसके अलावा भी अगर आपको और कुछ पूछना रहे तो आप हम ग्रुप में मैसेज कर सकते हो, हमने नंबर पहले ही दे, दे दिया है, आप नंबर का ध्यान रखेंगे। चलिए सवाल है, इसको सोल्व करना है तो हम पहले से भी जानते हैं कि इक्वेट करेंगे एक्स माइनस वाई बराबर minus one, x minus y बराबर minus one, two x minus y बराबर जीरो, टू एक्स माइनस वाई बराबर जीरो। जरा सा देखें तो हम इससे पहले इसको हल कर चुके हैं, ठीक है ना। देखें एक्स माइनस वाई बराबर माइनस वन और टू एक्स माइनस वाई बराबर जीरो, तो यहाँ से एक्स बराबर वन आया है, वाई बराबर टू आया है, तो यहाँ भी वही आएगा, वैसे ही हल कर कर करके क्या क्या आने वाला है, तो एक्स बराबर वन आएगा और वाई बराबर टू आएगा। करके देख लो, एक्स के जगह एक और माइनस वाई के जगह दो, ठीक है ना। तो एक माइनस दो माइनस एक, टू और एक्स के जगह वन तो दो और माइनस वाई के जगह दो तो दो माइनस दो जीरो। एक्स और वाई का मान तो पहले से निकाले हुए हैं, वहां से आप देख सकते हो, लिख भी सकते हो। और इंटर क्लास के छात्र हैं, आप लोग को इस समय दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगला है two x plus z equal to five, equate करेंगे इस प्लेस को इसी प्लेस से, इसको इक्वेट करेंगे एकरा से, इसको इक्वेट करेंगे इससे।
तो two x plus z equal to में फाइव, तो एक्स का वैल्यू जानते हैं वन, रख दे टू एक्स का one plus z equal to five. हमें जेड चाहिए तो यहाँ two into one two, two यहाँ प्लस में उधर जाएगा तो माइनस में, तो फाइव माइनस टू, तो जेड इक्वल टू थ्री, ठीक है। अगला है थ्री जेड प्लस ओमेगा, हालांकि उसका ओमेगा का फिक्स होता है वैल्यू, डब्ल्यू इसको लिख सकते हैं, थ्री जेड प्लस डब्ल्यू कर दो, थ्री जेड प्लस डब्ल्यू बराबर में थर्टीन, ठीक है। तो चलिए हमें डब्ल्यू का वैल्यू निकालना है, जेड का वैल्यू हम जानते हैं तीन है, तो थ्री और जेड का वैल्यू थ्री प्लस में डब्ल्यू इक्वल टू में तेरह, तो तीन तीन नौ, अच्छा डब्ल्यू इक्वल टू तो तेरह है ही है और इधर प्लस में नौ आएगा, उधर जाएगा तो माइनस नौ, तो तेरह माइनस नौ इक्वल टू चार, यानी एक्स का मान यहाँ से देखें हम थोड़ा, तो एक्स बराबर वन आया है, वाई बराबर टू आया है, जेड बराबर थ्री आया है और डब्ल्यू इक्वल टू फोर आया है। यही हमारा फाइनल आंसर, ठीक है ना। चलिए इस प्रॉब्लम का भी सॉल्यूशन हो गया। अभी और क्वेश्चन है इसमें, सेकंड नंबर क्वेश्चन में भी इसी टाइप का है, टाइप वही है। अच्छा इसमें तो फिर वही फिक्स है, एक्स माइनस वाई बराबर माइनस वन, यहाँ तो देखो हम ऐसे ही यहीं पर हल कर देते हैं। पहला है एक्स माइनस वाई बराबर माइनस वन और टू एक्स माइनस वाई बराबर जीरो, तो आपको याद होगा इसको सोल्व कर चुके हैं, एक्स बराबर वन आया था, वाई बराबर टू आया था। चलिए ये दो दो हल हो गया। जेड बराबर चार डायरेक्ट है ये है, इसके अलावा और कोई रिलेशन है ये नहीं है, तो जेड बराबर चार और डब्ल्यू बराबर पांच, ठीक है ना सर। इस प्रकार से इसमें तो सारा सॉल्यूशन हो गया, सेकंड नंबर का वही हो गया। इसमें थोड़ा बहुत सॉल्यूशन है उसको देख जाइए। एक्स बराबर तीन यहाँ तो डायरेक्ट मिल रहा है, चलिए इसको हम उतार लेते हैं यहाँ थर्ड नंबर क्वेश्चन को, जी हाँ। चलिए इसका सॉल्यूशन हम बतलाते हैं। एक्स इक्वल टू थ्री, क्योंकि इक्वेट करेंगे जब तो एक्स को तीन से, तो हमें मिल रहा है एक्स बराबर थ्री। दूसरा चीज मिल रहा है three x minus y equal to two, याद करो ये वाली प्लेस इसके बराबर, एक्स का मान हम तीन रख देंगे तो तीन आई एक्स के जगह तीन minus y equal to two, तो तीन तीन नौ माइनस दो और माइनस बाई इक्वल टू में प्लस में बाई, तो y equal to nine minus two seven. तो चलिए अगला हम फिर बतलाते हैं अभी।
अभी काम खत्म नहीं हुआ है। अगला हिस्सा है कि two x plus z, two x plus z, तो टू एक्स प्लस जेड ये किसके बराबर, तो फोर के। हम x का वैल्यू जानते हैं तीन, plus z equal to four, तो z equal to four minus में सिक्स, तो z equal to four minus six minus two. अगला भी और है, अभी प्रॉब्लम खत्म नहीं हुआ है। Three y minus w equal to seven, three y minus w equal to seven, तो बाई का वैल्यू हम जानते हैं सेवन पहले से भी है, तो हम इसको सोल्व करेंगे। थ्री बाई के जगह seven minus W equal to में सेवन, तो सात तिया इक्कीस, यानी प्लस सात इधर आएगा तो माइनस सात, अब माइनस डब्ल्यू इधर जाएगा तो प्लस डब्ल्यू, इक्कीस माइनस सात ये चौदह हो जाना है, तो डब्ल्यू इक्वल टू फोर्टीन। देखें हम एक बार फिर से, तो जो जवाब आ रहा है सारा वो हम एक जगह पर लिख देते हैं। x बराबर three, y equal to seven, z equal to minus two और w इक्वल टू फोर्टीन। इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन सोल्व हो चुका है। चलिए अभी और प्रॉब्लम बाकी है, इसको थोड़ा और ले चलते हैं ऊपर, जगह है ही है तो फिर चलिए। अगला सवाल ये है, फिर से इसमें यही चीज एक्स वाई जेड का मान बताइए, एक्स का, वाई का और जेड का, इन तीनों का वैल्यू बताइए, आपका काम क्लियर हो, होता रहेगा। चलिए बतलाते हैं, अब इसका जवाब हम आपको बतलाते हैं कैसे निकाल पाओगे। तो ये तो बड़ा एक संभव है x plus y equal to six, इसमें कुछ कुछ रिलेशन थोड़ा टेढ़ा भी होगा, लेकिन जो थीम हमने समझाया है उसी थीम पर होगा। अच्छी बात है, ये छोटा वीडियो बनेगा क्योंकि पंद्रह तक ही है और आसानी से बन भी जाएगा। X plus y equal to six पहला, टू इक्वल टू टू, तो इसको कुछ करना ही नहीं है। Five plus z equal to eight, अच्छी बात है ये। Five plus z equal to five, sorry five plus, हम इतना दूर ना ले जाते, जगह थोड़ा और बचेगा तो हम आगे और भी काम कर सकते हैं। Five plus z equal to five, five से five cancel, z equal to zero. एक चीज और जो मिल रहा है वो है x into y equal to आठ, तो क्यों नहीं यहीं पर प्रयोग कर लें या फिर यहां लिख देते हैं x into y equal to आठ।
हमें एक ही चीज का भी मान मिला है, सिर्फ जेड का। हमें एक्स का मान चाहिए और वाई का मान चाहिए। तो या तो वाई का वैल्यू यहां से निकाल कर करके इसमें रख दो, या तो इससे आप उसमें रख दो, दोनों में से जो करना है करिए, आसानी से मिलेगा आपको आंसर। तो चलो अगर y का वैल्यू हम रख देते हैं तो क्या मिलेगा, y बराबर six minus x, y equal to six minus x, यहां रख देते हैं। X इंटू वाई के जगह पर सिक्स माइनस एक्स बराबर एट, सोल्व करते हैं इसको, x into six six x minus x square बराबर में आठ, माइनस एक्स स्क्वायर इसको उधर लेके चले जाओ, सारे को उधर ही लेके चले जाओ, तो इधर बचना क्या है तो जीरो, इधर ले आते हैं थोड़ा हल करने के लिए, इधर क्या बचेगा जीरो, सब इधर जा रहा है, एक्स स्क्वायर माइनस में था उधर गया तो प्लस में, सिक्स एक्स प्लस में है उधर जाएगा तो माइनस में, और आठ तो उधर पहले ही से है। जैसे ही आपने जीरो किया है इसको ब्रेक करोगे तो दो केस में माइनस टू एक्स और माइनस फोर एक्स, दोनों को जोड़ोगे तो माइनस सिक्स एक्स आ जाएगा, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आठ एक्स स्क्वायर आ जाएगा। टूट गया, कोई दिक्कत नहीं। फिर zero equal to x common तो x minus two minus four common, तब भी x minus two, minus four यहाँ कॉमन लोगे तो एक्स बचेगा और आठ में से माइनस फोर निकाल लोगे तो minus two, zero equal to x minus two यहाँ से कॉमन ले सकते हो दोनों जगह से, एक्स माइनस फोर और बचेगा। तो यहाँ से दो चीजें आ रही है, एक्स बराबर टू और एक्स बराबर फोर। एक्स का दो वैल्यू आ रहा है टू और फोर, तो वाई का भी वैल्यू दो आएंगे। देखते हैं कैसे कैसे, आपको याद होगा एक्स के जगह पर अगर हम लिख देते हैं यहां से, फिर लेके चलते हैं इसी रिलेशन में, y equal to six minus x है था ना, लिख देते हैं, और इधर since y equal to six minus x, तो यहां से अगर हम लिखते हैं कि f x equal to two, तो y equal to six minus two अर्थात four, f x equal to four, अगर x का वैल्यू फोर रख दिया जाए तो, तो six minus four equal to two, तो x का मान टू तो y का मान चार, x का मान चार तो y का मान दो। तो इसका जब आंसर हम लिखेंगे, जो हमारा जवाब होगा आंसर, वो इस तरह से लिखेंगे कि x का मान टू है तो y का मान फोर और z का मान जीरो, या फिर ऐसे लिख सकते हैं कि x का मान यदि फोर है तो y का मान टू और z का मान जीरो। तो या तो ये, ये वाला भी सही है, ये वाला भी सही है, दोनों में से दोनों आंसर सही है, टू फोर जीरो या फोर टू जीरो, एक ही बात है। चलिए ये क्वेश्चन भी क्लियर हो चुका है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
चलिए लास्ट क्वेश्चन है ये, अच्छा है, थोड़ा सा आपको ले चलते हैं इस पे। सवाल इसी तरह का है, बिल्कुल सेम सेम है कि टू ए प्लस बी ये किसके बराबर, तो फोर के, और ए माइनस टू बी ये किसके बराबर, माइनस थ्री के। फिर है फाइव सी माइनस डी ये एक, एक इलेवन के बराबर, और एक ये है four C plus three D equal to twenty four. कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ लीनियर इक्वेशन, रैखिक समीकरण को सोल्व कर लीजिए, अपने आप आपका आंसर आ जाएगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं एबीसीडी का मान ही निकालना है हमें। तो ऑन इक्वेटिंग पे two A plus B equal to four और दूसरा है A minus two B, A minus two B equal to minus three. ये तो एक हिस्सा हो गया। Five C minus D equal to eleven, four C plus three D बराबर ट्वेंटी फोर। चलिए अब इसको सोल्व करिए, ए बी सी डी का चारों का मान आप आराम से निकाल पाओगे। सोल्व करते हैं, पहले काम करो इक्वेशन वन, इसको वन मान लो और इसको मान लो टू। तो दोनों को बराबर कर देने के लिए किसी एक का मान तो आपको निकालना पड़ेगा, या तो पहले ए का निकालिए या तो पहले बी का निकालिए। तो पहले ए का निकालने के लिए इसमें बी से मल्टी, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू बी है, यहाँ माइनस टू बी, दोनों को ऐड कर देंगे, निकालना आसान हो जाएगा। तो इक्वेशन वन में हमें टू से मल्टीप्लाई करना है और फिर जोड़ देना है इक्वेशन नंबर टू को। तो इक्वेशन वन में टू से मल्टीप्लाई करिए तो two A into A two, four A plus two B, four into two eight, इधर A minus two B equal to minus three. चलिए ठीक है, four A plus A five A, two B minus two B ये कैंसिल, आठ माइनस तीन फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल। इस प्रकार से ए का वैल्यू वन आ जाता है। एक का वैल्यू निकल गया तो एगो का एक किसी में रख दो, इक्वेशन वन में ही रख दो। क्या तो सिंस क्या था, two A plus B equal to four, two A plus B equal to four, तो टू ए के जगह one plus B equal to four, B equal to four minus two plus two into two one two ना, और टू यहाँ उधर घटेगा तो फोर माइनस टू यानी बी इक्वल टू आपको टू आ गया। ए का मान वन, बी का मान टू। अब रह गया सी का और डी का, इधर इसको भी सोल्व करते हैं।
तो कैसे सोल्व करें, एक काम करें, इसको हम इक्वेशन नंबर थ्री मान लेते हैं क्योंकि एक दो मान चुके हैं, और इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर फोर। सोल्व करते समय में माइनस डी है, यहाँ प्लस में थ्री डी है, तो पहले डी को ही हटाने के लिए कुछ काम करो, तो इसको तीन से मल्टीप्लाई कर दो और जोड़ दो। समीकरण तीन को तीन से मल्टीप्लाई करते हैं और समीकरण नंबर फोर को जोड़ देते हैं। तो समीकरण तीन को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो five into three fifteen minus में थ्री डी और ग्यारह गुना तीन तैतीस, फोर सी, अच्छा फिफ्टीन सी, सॉरी तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तब पड़ते हैं पंद्रह सी, यहाँ फोर सी अब plus three D equal to twenty four. बस थोड़ा सा और यहाँ से हम निशान खींच देते हैं कि ये अलग है, ये जो बना रहे हैं ये अलग है, दोनों को जोड़ा जाना है। तो minus three D plus three D तो कैंसिल हो गया, fifteen C plus four C nineteen C, उन्नीस सी, और चार तीन सात, तीन दो पांच, संतावन, उन्नीस तिया संतावन, तो सी का मान थ्री आ गया। किसी एक इक्वेशन में रख दो सी का value five C minus D बराबर ग्यारह, चूंकि फाइव सी माइनस डी है ना, एक बार देख लेते हैं, हाँ five C minus D equal to eleven, चलिए कोई और कलर लेते, five C minus D equal to eleven, तो यहां से फाइव और सी का वैल्यू थ्री, सी का value three minus D equal to eleven, तो यहाँ पंद्रह प्लस इलेवन है, इधर आएगा तो माइनस इलेवन, और माइनस डी है उधर जाएगा तो प्लस डी, तो पंद्रह माइनस ग्यारह चार। इस प्रकार से हमें सबका वैल्यू मिल गया है। ए बराबर वन आया है, बी बराबर टू आया है, सी बराबर थ्री आया है और डी इक्वल टू में फोर आया है। तो इस तरीके से ये टाइप टू हमारा खत्म हो गया। इसके अलावा और नहीं कोई क्वेश्चन है, यानी ये सेकेंड वीडियो हमारा खत्म हो गया। आप लोग को ऐसे अगर पसंद आता है तो आप लोग ये लाइक कमेंट सब्सक्राइब ये सब जो है जो भी होता है आप करते जाइए, और इसको संभव हो सके तो आप शेयर भी कर सकते हैं, कोई तरह का प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि ये आफ्टर ऑल सॉल्यूशन ही है, हमें कोई तकलीफ नहीं है इसमें। इसको जितना शेयर करिएगा उतना ही अच्छा है और लोगों को फायदा भी मिलेगा, साथ साथ में हमारा सब्सक्राइबर भी बढ़ेगा। अगले क्लास में आप लोग से फिर मिलते हैं।